तो अब हमें एक और क्वेश्चन गिवन है, जो कि इस प्रकार है कि इसमें हमें यह दिया गया है कि टू डाइस को साइमल्टेनियसली थ्रो किया जाता है, तब डाइस पर आने वाले नंबर्स में सिक्स की संख्या को x से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो हमें एक्सपेक्टेशन ऑफ x फाइंड करना है। तो चलिए अब हम इसका सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। माना ये वो डाइस है जिन्हें हम साइमल्टेनियसली थ्रो करते हैं, तब इस रैंडम एक्सपेरिमेंट का सैंपल स्पेस कुछ इस प्रकार का होगा, जिसे सेट ऑफ ऑर्डर पेयर्स की फॉर्म में हम कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब हमें यह गिवन है कि x डाइस पर आने वाले सिक्स की संख्या को डिनोट करता है। अब इस सैंपल स्पेस को ऑब्जर्व करके हम ये कह सकते हैं कि x की पॉसिबल वैल्यूज जीरो, वन एंड टू हैं। अब हम x की प्रत्येक वैल्यू के करस्पॉन्डिंग Probability फाइंड करेंगे। सबसे पहले x is equal to zero के लिए Probability फाइंड करते हैं, अर्थात जब किसी भी डाई पर सिक्स नहीं आया हो। अब सैंपल स्पेस में देखें तो ये सभी 25 ऑर्डर्ड पेयर्स ऐसे हैं जिनमें सिक्स नहीं आया है। So probability of x is equal to zero की वैल्यू 25 अपॉन थर्टी सिक्स के इक्वल मिलेगी। अब next x is equal to one के लिए Probability फाइंड करते हैं, अर्थात जब दोनों में से केवल एक डाई पर सिक्स आया हो। अब सैंपल स्पेस में देखें तो ये सभी टेन ऑर्डर्ड पेयर्स ऐसे हैं जिनमें ठीक एक बार सिक्स आया है। So probability of x is equal to one की वैल्यू टेन अपॉन थर्टी सिक्स के इक्वल होगी। अब next x is equal to two के लिए Probability फाइंड करते हैं, अर्थात जब दोनों डाइस पर सिक्स आया हो। अब सैंपल स्पेस में देखें तो केवल एक ऑर्डर्ड पेयर ऐसा है जिसमें टू टाइम्स सिक्स आया है। So probability of x is equal to two की वैल्यू वन अपॉन थर्टी सिक्स के इक्वल होगी। अब जो भी हमें रिजल्ट्स मिले हैं उनसे जब हम Probability डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाएंगे तो यह हमें कुछ इस तरह की मिलेगी। अब हमें इस Probability डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एक्सपेक्टेशन फाइंड करना है, जिसे हम इस फॉर्मूले की हेल्प से आसानी से फाइंड कर सकते हैं। अब इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग वैल्यू सब्सटीट्यूट करने पर हमें यह मिलता है। इन्हें जब हम सॉल्व करेंगे तब एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स की वैल्यू हमें वन बाई थ्री के इक्वल मिलेगी एंड यही हमारा आंसर है।